हरियाणा बीजेपी के ओबीसी नेताओं की चंडीगढ़ स्थित पार्टी कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। इस दौरान बीजेपी सांसद एवं ओबीसी मोर्चा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नायब सैनी और हरियाणा बीजेपी ओबीसी मोर्चा के अध्यक्ष कर्णदेव कंबोज के साथ यमुनानगर के मेयर मदन चौहान मौजूद रहे। मीडिया को संबोधित करते हुए कर्णदेव कंबोज ने कहा कि पीएम मोदी के मंत्रिमंडल बदलाव में 27 मंत्री ओबीसी कोटे से लिए गए हैं। इसके लिए वो प्रधानमंत्री मोदी का आभार जताते हैं। इन सरकार में सभी वर्गों का ध्यान रखा गया है। सभी पढ़े लिखे युवा मंत्रियों को शामिल किया गया है। साथ ही उन्होंने कहा कि आज हरियाणा प्रदेश की बीजेपी ओबीसी की कार्यकारिणी की घोषणा की जा रही है, जिसमें चार उपाध्यक्ष, चार मंत्री, दो महामंत्री और एक कोषाध्यक्ष शामिल हैं।
हरियाणा बीजेपी के ओबीसी मोर्चा ने आज तमाम पदाधिकारियों की नियुक्ति की है। मेरे साथ बातचीत करने के लिए हरियाणा के बीजेपी के ओबीसी मोर्चा के प्रदेश के अध्यक्ष कर्णदेव कंबोज और साथ ही जो ओबीसी मोर्चा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष है भारतीय जनता पार्टी के नायब सैनी, जो कुरुक्षेत्र से सांसद हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। नायब सैनी से भी बातचीत करेंगे। कर्णदेव कंबोज से प्रदेश का जो ओबीसी का मोर्चा है उसके गठन को लेकर क्या किस तरीके की रणनीति रही उस पर बातचीत करेंगे। कंबोज साहब, आज आपने तमाम जो नियुक्तियां हैं वो की है प्रदेश के ओबीसी मोर्चा की, किस तरीके से किस आधार पर आपने इन इन नियुक्तियों को करने का फैसला किया?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके माध्यम से अपने सभी प्रदेश पदाधिकारियों को, जो ओबीसी मोर्चे की हमारी कार्यकारिणी बनी है, सभी सदस्यों को मैं धन्यवाद दूंगा, उनका स्वागत करूंगा और उनको बधाई भी दूंगा कि वो आज वो हमारी टीम में शामिल हुए हैं। और इस सारी प्रदेश ओबीसी मोर्चा की जो प्रदेश कार्यकारिणी बनाई गई है, इसमें हमने पूरी होमवर्क करके, पूरी मेहनत करके, आदरणीय प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ जी से मंत्रणा करके कई कई दौर की मीटिंग हमारी हुई है। हमारे संगठन महामंत्री रविंद्र राजू जी, हमारे तीनों महामंत्री और जो समाज के और अन्य हमारे उस वर्ग के जो वरिष्ठ नेता है, हमारे राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नायब सैनी जी, पूर्व में हमारे प्रदेश अध्यक्ष रहे मदन चौहान जी, सबसे जो है ना हमने डिस्कस करके, प्रभारी है रामचंद्र जांगड़ा जी, सबसे जो है ना बातचीत करके हमने इस कार्यकारिणी का गठन किया है। इसमें कोशिश की गई है कि सभी वर्गों को जो है ना इसमें शामिल किया जाए और ये भी कोशिश की गई है कि पूरे हरियाणा का प्रतिनिधित्व इसमें हो। हमने पलवल से लेकर के गुरुग्राम और पंचकुला तक जो है ना इसमें सभी इधर सिरसा तक जो है ना सभी को प्रतिनिधित्व देने का काम किया है, ताकि कोई भी जिला हमारा अछूता ना रहे और सबको प्रतिनिधित्व मिले। तो इस प्रकार से हमने प्रदेश कार्यकारिणी का सोशल इंजीनियरिंग के माध्यम से और कई कई बार मंत्रणा करने के सबके साथ जो वरिष्ठ साथी और भी हमारे कई वरिष्ठ साथी थे जिनका लंबा अनुभव था ओबीसी मोर्चे के नाते, उनका भी सहयोग जो है ना इस कार्यकारिणी को बनाने में लिया गया है।
जी सर, आपने प्रदेश का ओबीसी मोर्चा जो है उसके गठन का फैसला किया, तमाम पदाधिकारियों की नियुक्ति की है, साथ ही आपकी केंद्र की सरकार जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार में भी ओबीसी वर्ग पर खास फोकस किया गया है और 27 जो नेता हैं आपके वो केंद्रीय कैबिनेट का हिस्सा बने हैं। किस तरीके से देखते हैं केंद्र सरकार के इस फैसले को?
ठीक है, मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी का आभार व्यक्त करूंगा, हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व का आभार व्यक्त करूंगा, हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं डॉक्टर के लक्ष्मण जी, उनका आभार व्यक्त करूंगा कि इनके आशीर्वाद से जो केंद्र की में अभी मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ, 43 नए मंत्री बनाए गए हैं, उसमें से 27 मंत्री जो है ना वो ओबीसी वर्ग से हैं और ये जो 27 मंत्री ओबीसी वर्ग के शामिल किए गए हैं, इसमें इन सब की जो है एजुकेशन को ध्यान में रखा गया, इनके अनुभव को ध्यान में रखते हुए, इनकी एजुकेशन और आयु इसको ध्यान में रखते हुए सब युवा उससे हैं और सबको जो है ना इसलिए जो है ना मंत्रिमंडल में शामिल किया गया है कि ये ज़्यादा काम करेंगे और ज़्यादा ऊर्जा से जो है ना सरकार के जो पॉलिसीज हैं उसको जन जन तक ले जाने का काम करेंगे, इसलिए इन लोगों को जो है ना जिम्मेवारी दी गई है। तो मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं कि इससे ओबीसी वर्ग में जो बहुत बड़ी संख्या में देश में और प्रदेश में भी है, तो उसमें आज खुशी का माहौल है कि आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने ओबीसी वर्ग को जो है ना पूरा प्रतिनिधित्व जो है वो केंद्र की सरकार में दिया है।
कंबोज साहब, ओबीसी वर्ग से बात करें तो चाहे कृष्णपाल गुर्जर हो या फिर राव इंद्रजीत हो, केंद्र की कैबिनेट का हिस्सा है, सम्मान हरियाणा को मिला है। लेकिन अगर दलित समाज की बात करें तो एक चेहरा थे रतनलाल कटारिया जो हरियाणा से केंद्र में मंत्री थे, लेकिन उनको बाहर जो है वो किया गया है कैबिनेट से। इस फैसले को आप कैसे देखते हैं?
देखिए, रतनलाल कटारिया जी को भारतीय जनता पार्टी ने बहुत सम्मान दिया है। समय समय पर जब भी कहीं ऐसी आवश्यकता पड़ी है तो रतनलाल कटारिया जी को आगे किया है। रतनलाल कटारिया जी क्योंकि बहुत लंबा अनुभव है उनका राजनीति का और बहुत अच्छे कार्यकर्ता हैं, कर्मठ कार्यकर्ता हैं, निष्ठावान कार्यकर्ता हैं। आज भी वो भारतीय जनता पार्टी के जो है ना वरिष्ठ नेता हैं। तो उनको क्योंकि उनका स्वास्थ्य भी थोड़ा अब ढीला रहने लगा था, उतनी भागदौड़ भी नहीं कर पा रहे थे, उनको संगठन में महत्वपूर्ण जिम्मेवारी देने के लिए उनको वहां से जो है ना पदमुक्त किया गया और उनको संगठन में जो है ना महत्वपूर्ण कोई जिम्मेवारी दे करके संगठन में उनके अनुभव का लाभ लिया जाएगा।
जी, साथ ही हमारे साथ नायब सैनी है जो कुरुक्षेत्र से सांसद हैं, पूर्व में हरियाणा सरकार में मंत्री थे और अब भारतीय जनता पार्टी का जो ओबीसी का मोर्चा है उसके राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। सैनी साहब, जो आपकी केंद्रीय कैबिनेट में जिस तरीके से फेरबदल हुआ है और जो ओबीसी वर्ग को सम्मान मिला है, किस तरह से देखते हैं आप इस फैसले को?
देखिए, आज हमारे प्रदेश अध्यक्ष कर्णदेव कंबोज जी ने ओबीसी मोर्चा की कार्यकारिणी का गठन किया है। मैं सभी पदाधिकारियों को बहुत बहुत बधाई, कर्णदेव जी को शुभकामनाएं दूंगा और उन सबको बधाई दूंगा कि वो जो पार्टी ने अपेक्षा की है और समाज को एकजुट करने की, समाज को भारतीय जनता पार्टी के साथ जोड़ने की और सरकार की नीतियों को समाज तक पहुंचाने का जो काम मजबूती से करेंगे, उन सबको एक ऊर्जा के साथ करेंगे। उन सबको मैं बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं।
मैं आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का धन्यवाद करूंगा, आदरणीय हमारे भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी का धन्यवाद करूंगा, मैं पूर्ण केंद्रीय नेतृत्व का धन्यवाद करूंगा और हमारे ओबीसी मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर के लक्ष्मण जी का मैं धन्यवाद करूंगा कि जिस प्रकार से उन्होंने ओबीसी समाज को एक बड़ा प्रतिनिधित्व दिया है। ओबीसी समाज के इस मोदी टू सरकार के अंदर जो मोदी टू कार्यकाल के अंदर जो मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ है, उस विस्तार के अंदर जिस प्रकार से ओबीसी मोर्चा के 27 लोगों को प्रतिनिधित्व दिया गया है, मैं धन्यवाद करता हूं दिल से। और हमारी भी ड्यूटी बनती है ओबीसी समाज के नाते, क्योंकि मैं ओबीसी मोर्चा का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हूं। ओबीसी समाज के अंदर इस सब बातों को लेकर के जाना और ओबीसी समाज को भारतीय जनता पार्टी के साथ जोड़ना, क्योंकि ये पहली ऐसी सरकार है कि जिस सरकार ने ओबीसी समाज के एक छोटे वर्ग को भी उच्च प्रतिनिधित्व दिया है, उसका पूरा सम्मान किया है। ये आदरणीय नरेंद्र मोदी जी की सोच है कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, उसको लेकर के आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने ओबीसी समाज को जो प्रतिनिधि दिया उसका मैं दिल से धन्यवाद करता हूं और पूरी पार्टी का, भारतीय जनता पार्टी का मैं दिल से धन्यवाद करता हूं आदरणीय नड्डा जी का कि उन्होंने जो सम्मान ये ओबीसी समाज को दिया है। ओबीसी समाज पूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने में एक कदम भी पीछे नहीं हटेगा, मजबूती से भारतीय जनता पार्टी को आगे बढ़ाने का काम ओबीसी समाज करेगा।
आप, आपके साथी हैं, पूर्व में आपके साथ कैबिनेट का हिस्सा थे कर्णदेव कंबोज, अब प्रदेश के ओबीसी मोर्चा के अध्यक्ष हैं, इनके नेतृत्व में टीम का गठन हो गया है, आप राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं इस मोर्चे के। ओबीसी का मोर्चा हरियाणा में अगले आने वाले दिनों में क्या, किस तरीके के कार्यक्रम करे? चूंकि आप तो राष्ट्रीय स्तर पर राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, लेकिन प्रदेश के लिए भी एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी प्रदेश अध्यक्ष के नाते कर्णदेव कंबोज के पास है, आप राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, कैसे आप आगे बढ़ेंगे ओबीसी मोर्चा में, क्या कार्यक्रम बनाने की कोई तैयारी कर रहे हैं?
देखिए, ओबीसी समाज को पूर्ण रूप से जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी के अंदर सम्मान मिला है और समाज के अंदर हम दोनों मिलकर के, आदरणीय कर्णदेव कंबोज जी और मैं भी, समाज को एकजुट करके भारतीय जनता पार्टी के साथ जोड़ने का काम मजबूती से हम करेंगे। और मैं ये कहना चाहूँगा, क्योंकि कांग्रेस पार्टी ओबीसी समाज को लॉलीपॉप तो देती रही है, परंतु उसके हित के लिए कांग्रेस पार्टी ने कभी काम नहीं किया। लंबे समय से ओबीसी समाज की एक मांग रही थी कि ओबीसी आयोग बनाया जाए, परंतु इतने लंबे समय से उसको खाली फाइलों में ही दबा करके रखा, ओबीसी समाज को वो सम्मान नहीं मिला। पहली बार है कि नरेंद्र मोदी जी ने आकर के ओबीसी समाज को जो सम्मान दिया है, ओबीसी आयोग बनाया, ओबीसी आयोग ही बना करके ओबीसी को संवैधानिक दर्जा देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और अगर ओबीसी को सम्मान किसी ने दिया है तो नरेंद्र मोदी जी ने दिया है। और अब सरकार के अंदर भी सबसे बड़ा प्रतिनिधि अगर कोई दिया गया तो ओबीसी समाज को दिया गया है।
अब हम, हमारी जिम्मेवारी बनती है, ओबीसी समाज की जिम्मेवारी बनती है, ओबीसी मोर्चा की जिम्मेवारी बनती है कि हम मिलकर के ओबीसी समाज पूर्ण रूप से भारतीय जनता पार्टी को मजबूत करने का काम हम करेंगे।
जी, बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो कर्णदेव कंबोज बीजेपी के हरियाणा के मोर्चा के जो अध्यक्ष हैं और साथ ही राष्ट्रीय उपाध्यक्ष नायब सैनी जो ओबीसी मोर्चा में राष्ट्रीय उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी संभाल रहे हैं, दोनों का कहना है कि जो भारतीय जनता पार्टी ने, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ओबीसी समाज का जो सम्मान किया है उसके लिए बार बार आभार व्यक्त जो है वो दोनों नेताओं ने किया है। इसके साथ ही प्रदेश की जो ओबीसी मोर्चा की टीम है वो आज कर्णदेव कंबोज ने गठित कर दी है। आने वाले दिनों में किस तरीके से काम होगा, कैसे आगे बढ़ेगी, ये देखना दिलचस्प रहेगा। वीडियो जर्नलिस्ट विजेंद्र सिंह के साथ पवन सिंह और जनता टीवी, चंडीगढ़।